उठो चराग उठाओ के आपताब चलाए सरा कदम तो उठाओ के एक नाह बनाए उतारो पाउं से मेहंदी की ये पाउं जलते हैं उतर के रहपे देखो की ये पाउं चलते हैं क्यों की जीना इसी का नाम है क्यों की जीना इसी का नाम है कौन राम राम बहन अरे बबली की मा राम राम आओ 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 बैठो आज चार तारिक है ना हाँ चार तारिक ही है और रजनी और बबली भी आज ही आ रही है अपनी टरेनिंग पूरी करके पता ने का ही की टिरानिंग है ओ का कहे थी पीर एडू पीर आडूकेटर मतलब हम जोली सिक्षत जो अपनी उमर के लोगों को सही सिक्षा देता है पता ने क्या सिक्षा देगी पर आपे तक तो आज आना चाहिए था नौ बज गए है और ये लोग अरे थोड़ा इंतिजार और करो दोपहर की बस से दोनों पहुँचते ही होगी भूल गई क्या बस पहुँच जाए ठीक ठाक पहली दफा गई है घर से बाहर अकेले चिन्ता क्यों करती हो बबली की मा थोड़ी देर में पहुँचते ही होगी उनकी बस ए बगवान कल्यूग आगया कल्यूग मुझे माफ कर दीजिए वो गलती से खलती वो तो दिख रही है जमाना बहुत बदल गया भई या ताओ वो ताओ नाओ मैं तेरा समझी जो ताओ होता ना तो तुझे इसी बस में माफी मांगता रही हूं मैं आपसे तो मुझ पर इसान कर रही है गया माफी मांगता रही हूं मैं मानेवर इतना उतेजित क्यों हो रहे हैं आप क्रोध बुद्धी को खा जाता है और विशेशकर आपके लिए तो क्रोध अधियन्थानी कारक्सित हो सकता है मतलब मतलब इस व्रिद्धा वस्ता में व्यर्थ में क्रोध करेंगे तो शीगरी प्रस्थान कर जाएंगे पहले तो तू हिंदी में बोल हिंदी में अच्छा अच्छा ताउ हुआ क्या है क्या हुआ अरे छोरी होके छोले में ये सब लेके घुम रही है ये ये तो कॉंडम है आपको नहीं पता पता है लेकिन तो क्या हुआ तो क्या हुआ छोरी होके और ये कर और तू तू इसके साथ है हाँ ये हमारी दोस्त है हाँ लो सुन लो छोरा छोरे और दोस्त तो भाईया अपनी दोस्त को समझा दे कि छोरिया ये सब लेके नहीं गुमते ताव हम लोग शहर से ट्रेनिंग लेकर आए हैं जोले में ये सब डाल के गुमने की जी हाँ, ये भी ट्रेनिंग का ही एक हिस्सा है ट्रेनिंग समझते हो ना ताउ, प्रसिक्षन कैसा प्रसिक्षन? हम लोग जीवन जीने की कला सीख कर आए हैं और अब हम अपने हम उम्र लोगों को भी सिखाएंगे आपके साथ जो ये हादसा हुआ है ये भी हमारे प्रसिक्षन, अर्थात, ट्रेनिंग का ही एक हिस्सा है दरसल नौजवान लोगों को HIV और AIDS के बारे में भी बताना है कि इस रोग से बचने का सिर्फ एक ही उपाए है सहियम और सही जानकारी रखना कॉंडम HIV से बचने का एक सादन है अब समझेता हूँ कि ये इसके जोले में क्यों है अरे भाड में गया इसका जोला और भाड में जाओ तुम साब अरे ओ भाई कंड़क्टर मुझे तो कहीं और सीट पे बिठा दे मैं नहीं बैठता हूँ अरे हट पने को हट याद बैठ नहीं दे ये तो शुरुवात में ही गड़बड हो गई छे क्या रजनी ना तो तु बैठ की चेन खुली छोड़ती और ना कॉंड़ा मुस्ताव पे गिरते पता नहीं गाउं जाके क्या होगा हलाकि हम जोली सिक्षक ट्रेनिंग में हम चारों को ये बताया गया था कि शुरू शुरू में कुछ मुश्किले तो हो सकती हैं लेकिन यहां तो शुरू करने से पहले ही गड़बड हो गई गाउं में जाके HIV और AIDS की बात करेंगे तो पता नहीं क्या होगा कैसे घूर रहा है जैसे खा जाएगा वो तो अच्छा हुआ कि राजा बाबू ने आकर बात सभाल ली और राजा बाबू भी ना कभी कभी अपने ही स्टाइल में हिंदी बोलते हैं चुपके चुपके वाले धरमेंद्र लगते हैं राजा बाबू गाउं के पंच गजानन बाबू है ना उनका बेटा कैसे एक ही हाथ से इतना भारी बैग उपर रख दिया सुभा से शाम तक गाउं के अखाडे में कसरत जो करता है शरीर और दिमाग पर पूरा ने अंत्रन 24 घंटे एक ही मंत्र रटता है सैयम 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 इसे बबली रूपन और मुझे हम चारों को हमजोली सिक्षक की ट्रेनिंग के लिए चुना गया था ताकि हम अपने हम उम्रों लोगों से HIV और AIDS के बारे में बात कर सके हमारा गुरु मंत्र था नादानी में की गई एक फूल जिंदगी भर की परेशानी बन सकती है अरे अब आएगा मजा राजा बाबू के साथ इतनी सुन्दर कन्या झाल जा दाल जाए जाएगा मजा जाएगा झाल याल नाएगा जोुन्दर को सॉटतयमननन Polsce हाव याल टाराइगा जानीमनन सेग視 जानी गई आएगाوس मिएज परेख झाल फरेखने बाएगा में संयम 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 राजा बाबू के मंत्र तो अब राजपुरा पहुँशने तक नहीं रुकेंगे देखूं पबली क्या कर रही है खरेगी क्या देख रही होगी मेरे होने वाले जी जाज जी की फोटो उसे भी अपनी शादी तक संयम ही रखना पड़ेगा बबली का अंदास राजपुरा की पाकी लड़कियों से जरा अलग है सपने देखती है मगर हकीकत की जमीन पे पाउं रखकर गरवाले शादी कर रहे थे लेकिन बबली बबली ने आशा बहन जी की मदद से उन्हें रोका क्योंकि वो अभी 18 की कहां होई थी मैं अभी है शादी नहीं करना चाहती बबली ये तो क्या कह रही है तू खोश में तो है क्या कोई बताएगा कि यहाँ चल किया रहा है? जब तक मैं एठारा साल की नहीं हो जाती, मैं यह शादी नहीं कर सकती. मुझे लगता हैं, मैं भी शादी की जिम्मेदारियों को नहीं समाल पाऊंगी. नहीं होगा मुझसे यह सब. आगे पढ़ना चाहती हूँ मैं. फिर पता है क्या हुआ? जी जाज जी, यानि उसके होने वाले पती ने कोई और लड़की नहीं ढूंडी, बल्कि कहा मैं बबली के अठारा तक होने का इंतजार करूँगा. बबली की नजरों में सलमान खान कुछ भी नहीं है. जी जाज जी के सामने. अरे हटो भाईया, जरा खड़े होने की जगा तो दो, हटो. रिष्ट में तो हम तुम्हारे बाप बालों होते हैं, ना मैं शेंशा. ओहो, इसे क्या हो गया? लगता है फिर आप्टिंग का बूठ चड़ गया इस पर. अरे, इसके बारे में तो मैंने आपको बताया ही नहीं. ये है रूपन, हमारा चौथा दोस्त, फूरा फिल्मी कीड़ा. लोग सोच के बोलते हैं, मगर ये, ये बोलने के बाद भी नहीं सोचता. ये ही मारूँआ तुझे का टेरम है, ये ही. जब हमको ट्रेनिंग में रेड रिबन क्लब खोलने के बारे में बता रहे थे, तो पता है ये क्या बोला? अगर आप कहो तो काजोल को बुला के कटवा दो वह ही, रेड रिबन. अरे, खाग दोस्ते मेरी हाँ. अब ओशाए. लेकिन ये रूपन करने के वाला है? तो भाईयों और भेनों, सफर है सुहाना. क्या आप सब गाएंगे मेरे साथ एक गाना? हाँ. तो क्या सबते याए है? हाँ. आओ सिखादू HIV की A, B, C. A, B, C, भाई, A, B, C. लेकिन सब इसका खयाल रखें. ये मतलब अभी नहीं. ये मतलब अभी नहीं. बी यानि बेवफाई बिलकुल नहीं. बेवफाई बिलकुल नहीं. हाँ. और C मतलब कॉंडम. कॉंडम करो इस्तमाल. कॉंडम करों.